अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome to our YouTube channel CED Engineering Academy. So dear students, आज हम एक और नए टॉपिक शुरू करेंगे, वही short prismatic member को कंटिन्यू करते हुए। लेकिन यहाँ पर हमारे साथ जो Principle Axis होगा वो हमें अननोन होगा, वो हमें पता नहीं होगा। पिछले जो हमने short prismatic member discuss किया उसके प्रॉब्लम भी सॉल्व किए तो वो उसका Principle Axis नॉन था। तो unknown principle axis का क्या मतलब है? Unknown principle axis का मतलब ये जो Principle Axis होते हैं उसका पता ना हो, यानी इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास जो सेक्शन होगा वो सिमेट्रिकल नहीं होगा, सही है, उसकी हमें एक एक्सिस पे भी सिमेट्री नहीं मिलेगी, सही है, वो कंपोजिट सेक्शन होगा। तो इसकी वजह से हमने जो पिछले फार्मूले डिराइव किए थे उसमें जो एजम्पशन थे उसमें बुनियादी एजम्पशन ये था कि हमारे साथ Principle Axis उसका नॉन होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर हमारे साथ जो Principle Axis अननोन हो जाता है तो हमारे पास जो प्रीवियस फार्मूलेशन है वो एप्लीकेबल नहीं रहते। तो इसके लिए आज हम डिराइवेशन करेंगे, सही है, unknown principle axis short prismatic member के केस में। तो डियर स्टूडेंट्स, ये कंसीडर करें कि आप लोगों के साथ एक ये सेक्शन एरिया है, सही है, ये अलोंग the length जा रहा है, तो हमारे पास ये जेड एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है। यहाँ पर हमारे साथ एक डिफरेंशियल एरिया है, उस पर मैं फोर्स लगा रहा हूँ, ठीक है, इस तरह फोर्स लगा रहा हूँ। ये मैंने इधर शो लिखा हुआ है क्योंकि इधर थोड़ा कंजस्टेड है। तो इस डिफरेंशियल एरिया पर मैं अपवर्ड फोर्स लगा रहा हूँ और इसको मैं डी एफ नाम दे रहा हूँ क्योंकि इस डिफरेंशियल एरिया पर लग रहा है। तो वो हमारे साथ किस चीज़ के बराबर होगा? Stress into area, differential stress into area. Force हमारे साथ स्ट्रेस इंटू एरिया के भी बराबर होता है। हमारे पास ये जेड एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, तो उसका ये डिस्टेंस हमारे साथ वाई हो जाएगा और ये जेड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे साथ जो स्ट्रेस फील्ड है वो प्लेन के ज़रिए रिप्रेजेंट होता है, सही है। पिछले केसेस में हम इक्वेशन के ज़रिए लाइन, इक्वेशन लाइन के ज़रिए रिप्रेजेंट कर रहे थे। यहाँ पर लिखा गया है कि the stress provided, यहाँ पर लिखा गया है कि the stress produced in a prismatic member may be represented by equation of the plane, in which case, uh, in that case, uh, in which y and z are not the principal axis of the section. जो हमारे साथ y और z principal axis ना हो तो उस केस में हम स्ट्रेस को इक्वेशन ऑफ द प्लेन से भी शो कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पास इक्वेशन ऑफ द प्लेन क्या है? Sigma is equal to A plus B Y plus C Z. ये हमारे साथ इक्वेशन ऑफ द प्लेन है। यहाँ पर डियर स्टूडेंट्स ये है कि अगर हमारे साथ ये इस डिफरेंशियल एरिया पर फोर्स लग रहा है डी एफ, अगर उसको हम इंटीग्रेट करें तो और उसके साथ साथ ये स्ट्रेस इंटू एरिया पर भी इंटीग्रेट करें तो हमारे साथ इस पूरे प्लेन के ऊपर जो फोर्स होगा और जो स्ट्रेस होगा वो हमारे साथ आ जाएगा, ठीक है। तो हमारे साथ यहाँ पर ये इक्वेशन ऑफ द प्लेन है, इसमें जो ए बी और सी है ये कांस्टेंट्स है और ये हम डिटरमाइन करेंगे इक्विलिब्रियम के इक्वेशन से। तो डियर स्टूडेंट्स, हमारे साथ यहाँ पर जो डिफरेंशियल फोर्स होगा इस एरिया पे जो एक्ट करेगा वो हमारे साथ बराबर होगा स्ट्रेस इंटू डी ए। ये डी ए हमारे साथ इस डिफरेंशियल एलिमेंट का एरिया है। तो हमारे साथ इस स्ट्रेस के इक्वेशन में वही A plus B Y plus C Z जो कि यहाँ पर मैंने लिखा था ये इसके बराबर हो जाएगा, डी ए वही रह जाएगा, डी इसके साथ मल्टीप्लाई कर लो तो ये ये इससे बन जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम इक्विलिब्रियम के इक्वेशन अप्लाई करते हैं। दूसरी बात यह है कि हमने ये फोर्स जो है ना, ये फोर्स जो इस एरिया पर लग रहा था यहाँ पे जिसकी सेंट्रिसिटी ई वाई और ई जेड थी, इसको हमने यहाँ से सेंट्राइड पे शिफ्ट किया है, ठीक है। तो जब सेंट्राइड पे शिफ्ट करेंगे आप लोग, मैंने आप लोगों को प्रिज्मेटिक के केस में बताया था कि इसके साथ मोमेंट्स भी आ जाते हैं, मोमेंट अलोंग वाई और मोमेंट अलोंग जेड और फोर्स सेंट्राइड पे फिर आ जाता है, ठीक है। तो असल में एम वाई जो है वो पॉजिटिव होगा, एम जेड यहाँ पे नेगेटिव होगा क्योंकि इस साइड पे जा रहा है नेगेटिव एक्सिस की तरफ, और वाई जो होगा और हमारे साथ जो पी होगा वो भी पॉजिटिव होगा। तो हम यहाँ पर equation of equilibrium condition apply करते हैं, सही है। तो हमारे पास इस तरह है कि हम पहला इक्विलिब्रियम कंडीशन अप्लाई करते हैं, summation of F of X is equal to zero, ये हमारे साथ वाई एक्सिस है, ये हमारे साथ जेड एक्सिस है, और इस तरह फिर हमारे साथ एक्स एक्सिस हो जाएगी, इस तरह एक्स एक्सिस हो जाएगी क्योंकि ये उसके परपेंडिकुलर होता है। तो अगर हमारे साथ यहाँ पर फोर्स लग रहा था, ठीक है, ये इस तरह हमारे साथ फोर्स लग रहा था, तो हम ये फोर्स लेते हैं, यहाँ पर जो फोर्स लग रहा था वो डी एफ था, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स, ये फोर्स हमारे साथ बराबर होगा स्ट्रेस इनटू डिफरेंशियल एरिया के। तो अगर हम इस पे इंटीग्रेशन लेते हैं तो हमारे साथ पूरे सेक्शन के लिए फोर्स फाइंड हो जाएगा, ठीक है। असल में हम ये फाइंड कर रहे हैं कि हमारे साथ इस कंडीशन से इक्वेशन में जो कांस्टेंट है ए, वो उसकी वैल्यू आ जाए, सही है। फिर हमारे साथ जब हम इस पे इंटीग्रेशन अप्लाई करते हैं, ये स्ट्रेस इंटू ए, स्ट्रेस में उसका इक्वेशन आ जाएगा, ए उसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। फिर यहाँ पर हमारे साथ जब हम इसको देखते हैं, यहाँ पर ये डी ए जो है ये डिफरेंशियल एरिया, इसको जो हम इंटीग्रेट करते हैं तो इससे पूरा एरिया आ जाएगा। और हमारे साथ Y D A, integral Y D A और इंटीग्रल जेड डी ए हमारे साथ किस चीज़ के बराबर है, ये हमारे साथ बराबर है फर्स्ट मोमेंट ऑफ एरिया। और हमें पता है कि first moment of area for the section, ख्वाह वो कंपोजिट हो या सिमेट्रिकल हो, वो फर्स्ट मोमेंट ऑफ एरिया हमारे साथ सेंट्राइडल एक्सिस पे पूरे सेक्शन के लिए ज़ीरो होता है। तो ये दो टर्म ज़ीरो हो जाएंगे हमारे साथ, ये इंटीग्रल डी एफ से पी आ जाएगा, फोर्स आ जाएगा पूरे सेक्शन के लिए, सही है। और ए हमारे साथ वही आ जाएगा, कांस्टेंट है, एरिया आ जाएगा हमारे साथ। फिर ए यहाँ से हम फाइंड करते हैं, A is equal to P by area, सही है, फोर्स बाय एरिया। फिर उसके बाद हम इक्विलिब्रियम कंडीशन अप्लाई करते हैं, summation of M Y is equal to zero, ठीक है। हमारे पास यहाँ पर जो वाई एक्सिस है ये, तो इस पे हम मोमेंट ज़ीरो लेंगे। तो इस तरह है ना कि यहाँ पर हमारे साथ वाई एक्सिस पर जो मोमेंट प्रोड्यूस होगा वो हमारे साथ किस तरह प्रोड्यूस होगा, ये force D F force multiply by Z, सही है। इसका मतलब ये है कि हम जब वाई पे मोमेंट मालूम करेंगे ना, इस तरह ये वाई है फॉर एग्जांपल, इस पे मोमेंट मालूम करेंगे, हमारे पास यहाँ पर जो फिंगर्स का डायरेक्शन है ये जेड डायरेक्शन है और थंब का डायरेक्शन वाई है, तो हमें जेड डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई करना होगा, तो D F multiply by Z, सही है। तो फिर जो हम इसको इंटीग्रेट करते हैं, सही है, जब हम इसको इंटीग्रेट करते हैं ये डी एफ जो है ये हमारे साथ स्ट्रेस इंटू एरिया के बराबर हो जाएगा, वो हमने मैंने यहाँ पर लिख लिया उसकी इक्वेशन। फिर जेड इसके साथ मल्टीप्लाई करो, सही है। जब हम जेड इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं ये कांस्टेंट जो है ये उससे बाहर लिखो, ए लिखो, बी लिखो, सी भी इससे कांस्टेंट बाहर लिखो, और जेड जो है वो इनके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। फिर जब हम इसको देखते हैं हमारे पास यहाँ पर जेड डी ए नहीं है, ये भी फर्स्ट मोमेंट ऑफ एरिया ये हमारे साथ ज़ीरो हो जाएगा। ये integral of Z Y D A जो है ये हमारे पास प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया है, सही है, ये यहाँ पर product of inertia I Y Z के बराबर हो जाएगा, बी भी वहाँ पर वैसा ही आ जाएगा। फिर हमारे साथ integral of Z square D A जो है ये moment of inertia about Y axis के बराबर है, सही है, ये आई वाई हो जाएगा, सी भी उसी तरह आ जाएगा। तो हमारे पास एम वाई इस इक्वेशन के बराबर है, सही है, इसको मैंने बी का नाम दिया है। फिर हम उसके बाद इस तरह करते हैं कि मोमेंट अबाउट जेड एक्सिस लेते हैं, तो देखो जेड एक्सिस इस तरह है हमारे साथ, ये असल में इस तरह नहीं है, ये असल में इस तरह है। ये जेड एक्सिस में जो मोमेंट प्रोड्यूस हो रहा है असल में हमने क्या कर लिया कि इस फोर्स को यहाँ पर जो था वो सेंट्राइड पे हम लेके आए, तो इसके साथ जेड पे मोमेंट ऑफ कंपेंड हो गया, ठीक है। तो इधर जो मोमेंट प्रोड्यूस होगा वो नेगेटिव मोमेंट होगा, सही है, माइनस एम जेड हम उसके साथ लिखेंगे।
और फिर उसके साथ क्या जाएगा, फोर्स मल्टीप्लाई बाय वाई, तो D F multiply by Y integral इसका ले लो, डी एफ जो है वो हमारे पास स्ट्रेस इंटू एरिया की इक्वेशन वो इसमें पुट करो, वाई इसके साथ मल्टीप्लाई करो, ठीक है। जब हम वाई उसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं, ये कांस्टेंट उससे बाहर लिख लो, ठीक है। तो हम फिर उसके बाद ये देखो, ये y integral of y d A जो है ये हमारे पास फर्स्ट मोमेंट ऑफ एरिया ये हमारे साथ ज़ीरो हो जाएगा। और यहाँ पर जो है integral y square d A ये moment of inertia about Z axis के बराबर है, मतलब I Z के बराबर है। और यहाँ पर Z Y product of inertia है, तो यहाँ पर भी ये लिख लो, कांस्टेंट उसके साथ लिख लो I Z plus C I Y Z, ये हमारे साथ इक्वेशन सी आ जाएगा। फिर उसके बाद हमारे साथ ए की वैल्यू तो आ गई, ये बी और सी की वैल्यू फाइंड करने के लिए ये दो इक्वेशन जो हमारे साथ है उसको सिमल्टेनियसली सॉल्व करो और बी और सी की वैल्यू इससे निकालो। तो जब हम इसको सॉल्व करते हैं, सही है, तो हमारे साथ बी की वैल्यू ये आ जाती है और सी की वैल्यू ये आ जाती है। अब डियर स्टूडेंट्स, बहुत स्टूडेंट्स को इसमें ज़ाहिर बात है इसमें मसला होगा कि इसको हम किस तरह याद करें, तो इसमें अपने लिए कुछ पॉइंट्स रखें, सही है। पॉइंट इस तरह है कि इसके जो, जो डिनोमिनेटर है वो दोनों में सेम होंगे, I Z Y minus I Y Z square, ये दोनों में सेम है। और हमारे पास यहाँ पर ये बी जो है इसके इक्वेशन में हमारे साथ पहले नेगेटिव साइन आएगा, जब एम जेड यहाँ पर आ जाएगा तो उसके साथ जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा वो आई होगा, सही है। और फिर उसके बाद यहाँ पर बेंडिंग मोमेंट जो आपने देखो स्टार्ट में आपने एम जेड लिख लिया तो यहाँ पर फिर आपने चेंज करना है, वाई लिखना है, सही। और प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया जो है वो दोनों में सेम है, यहाँ पर स्क्वायर नहीं होगा, यहाँ पर सिर्फ एक दफ़ा मल्टीप्लाई होगा। तो डियर स्टूडेंट्स, इसको याद करने का आसान तरीका ये कि हमारे साथ ये देखो ये सी वाला जो हमारे साथ बेंडिंग मोमेंट एम वाई से शुरू हो रहा है तो इसका सेकंड टर्म जो बेंडिंग मोमेंट होगा वो जेड से होगा, सही है, जेड वाला। और फिर उसके साथ यहाँ पर जो एम वाई है तो इसके साथ आई जेड मल्टीप्लाई होगा, सही है। और ये product of inertia I Y Z जो है ये दोनों के साथ सेम रहेगा, डिनोमिनेटर भी दोनों के साथ सेम रहेंगे, इस चीज़ में बस गेम है सारा, सही है। बी के लिए जो हम इक्वेशन लिखते हैं तो माइनस उसके साथ आ जाता है, और पहले ये एम जेड से शुरू होता है तो इसके साथ ये जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा तो वो आई वाई होगा, और यहाँ पर जो एम वाई से शुरू हो रहा है तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसका आई जेड होगा। और यहाँ पर देखो ये बेंडिंग मोमेंट जेड में तो इसका दूसरा बेंडिंग मोमेंट वाई वाला होगा, यहाँ पर बेंडिंग मोमेंट वाई है तो इसका अगला बेंडिंग मोमेंट जेड में होगा, ठीक है। बस इसको इस तरह याद रखो। तो हमारे पास ये इक्वेशन ऑफ स्ट्रेस जो था वो हमारे पास इस वैल्यू के बराबर था। तो इसमें हमारे साथ आप लोग क्या करो, इसमें हमारे साथ इस तरह आ जाएगा।
कि ए बी और सी की वैल्यूज़ आप लोग इसमें पुट करो जो हमने ऊपर फाइंड किए, तो इससे हमारे साथ ये इक्वेशन बन जाएगा, सही है। ये वही इक्वेशन है, बस इसमें सिर्फ हमने बी की वैल्यू पुट कर ली और सी की वैल्यू पुट कर ली। अब ये वाला इक्वेशन जो था, ये वाला, ये हमारे पास कंबाइंड स्ट्रेस इक्वेशन था हमारे पास नॉन Principle Axis के लिए, जो Prismatic Member के केस में कर रहे थे। इसमें हम एम जेड और एम वाई की जगह पी ई वाई और पी ई जेड पुट कर लेते थे, सही है, इस इसेंट्रिसिटी फॉर्म में लिख लेते। लेकिन यहाँ पर हमारे पास जब unknown principle axis हो फिर उसके लिए हम ये वाला इक्वेशन पुट करते हैं, सही है। इस इक्वेशन में, इस इक्वेशन को भी अगर हम इस तरह कंसीडर करें कि नॉन Principle Axis के लिए फाइंड करें तो उससे भी यही इक्वेशन आता है, सही है। वो किस तरह आता है कि यहाँ पर प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया ज़ीरो कर लो, सही है। प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया हमारे पास Principle Axis जब नॉन हो तो उस पर वो प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया हमारे साथ ज़ीरो हो जाता है, तो ये टर्म ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है, ये टर्म भी ज़ीरो हो जाएगा, आई वाई आई वाई के साथ कट जाएगा, सही है। वो क्या रह जाएगा यहाँ पर M Z divided by I Z, यहाँ पर आई जेड आई जेड के साथ कट जाएगा, ये टर्म भी ज़ीरो हो जाएगा क्योंकि प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया ज़ीरो हो जाएगा, ये भी ज़ीरो हो जाएगा, तो क्या रह जाएगा M Y divided by I Y और इंटू जेड, तो वही इक्वेशन हमारे पास आता है, सही है। फिर अब हमको, अब हम इसको मज़ीद सिंप्लीफाई करते हैं। यहाँ पर हमारे साथ मोमेंट अबाउट जेड एक्सिस जो हमारे साथ मोमेंट था वो हमारे साथ किस चीज़ के बराबर था, minus P E Y, minus क्यों, क्योंकि नेगेटिव एक्सिस की तरफ मोमेंट है, सही है, इस तरह मोमेंट है। और हमारे साथ एम वाई पे जो मोमेंट था पी ई जेड के बराबर था, ये ई वाई और ई जेड इसके इसेंट्रिसिटीज थी, सही है। तो मोमेंट की ये वैल्यू इस इक्वेशन में पुट कर लो, सही है, और आपके साथ फिर ये इक्वेशन आ जाएगा। फिर उसके बाद आखिर में आप लोग क्या कर लो, ये पी जो है इससे पी कॉमन ले लो, यहाँ से भी पी कॉमन ले लो, तो ये हमारे साथ फाइनल इक्वेशन बन जाएगा, सही है। तो डियर स्टूडेंट्स ये हमारे साथ फाइनल इक्वेशन बन जाएगा। इसको बस इस तरह याद करो कि कुछ पॉइंट्स अपने लिए रखो। तो डियर स्टूडेंट्स ये थी आज की हमारी वीडियो, उम्मीद है कि आप लोगों को समझ आ गई होगी। फिर भी ये कंसेप्ट थोड़े मुश्किल है, कोशिश करें कि इसको सीखे। फिर मिलते हैं इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही, खुदा हाफिज़।